हालो प्रेंड नमस्ते गुड मॉनिंग और फ्रेंड इसे हैं आप उम्मिद करते हैं आप सब पच्छे होंगे तो देख रहे हैं यह जो स्टोब है गेस का चुला इसको देख रहा है इसको बनाना पड़ेगा क्योंकि इधर वाला ठीक से नहीं जल रहा था तो कॉसिज करते ह अगर गर्ण मराना चाहते हैं तो फिर इसको पल्टा दीए इसको प्लास प्लास एक्टो चाहिए इससे आब इसको कि आपके खुल देते हैं तो हुआ कि हो गया तो फिर देख पा रहे हैं पुरा रश्ट हो गया है काला हुआ है हुआ है इसको घर में बना सकते हैं हम लोग का सहर पांच किलमेटर दूर है तो इसको ले के जाना बड़ा दिक्कत होता है तो प्राय कोसिज करते हैं भार में बनाने का कोई है ठीक है फिर चलिए देखते हैं बन रहे हैं कि नहीं बन रहे हैं हो गिया अब यहां परी एक सब्सक्र करके तो लगा रहता है देखिए इसको हम खोल रहे हैं देख लिएगा है अपरी लगा रहे हैं उसको प्लास देश कर देख रहा है कि एक ठोड लगा हुआ था इसा करके कि एहीं से गेस आता है हाँ पर एक छोटा सब्सक्राइब करता है और जाम हो जाए कभी कभी तो है गेस नहीं आने से लिए ठीक से जलता नहीं है तो जाम दिख रहा है इसमें चोटा सब लगे गा पीन लाकिस को परा साफ करना पड़े गए दव जाकी जलेगा इजמׂ होगी अब इधर वाला इसको भी थोड़ा अब को तो नो तो जल रहा था है बोला इधर वाला जल रहा था येस तो इसको नोजल बोलता है इसको आप साफ करके फिर जैसा खोले होंगा इसे ही टाइट कर लीजेगा तो फ्रेंट आभी नोजल है तो इसको नोजल अगर थोड़ा दाना और कोई रस्ट आकर जाता है तो तो यह जाम हो जाने से भी जलता रही है पर हमालूम तो चलिया कि यह का जाम कपज़ेशे ही नहीं यल्दा है तीन दाना पड़ेगा थीन थीन थेन थोड़ा जाम है तो आप भी फ्रेंट घर में रहिए तो फिर इसे घर का बना लिजेगा एक फ्लास खली तरकार पड़ेगा आपको अधरा सा ये लिक्वीड साफ करने वाला लिक्वीड है इसमें थरा सा दुबा करके रख देते हैं तक जल्दी से साथ हो और इसको डूबा देते हैं तक दोनों को थोड़ा दर डूबा कर दिया है फिर अभी थोड़ा दर में पीन से साप कर देंगे और फिर इसे ही लगा देंगे फिर बासके जलेगा तो ठीक है मिलते हैं फिर बुसरा वीडियो में आज का रिव्टी यहीं खतम करते हैं बाइए